हेलो फ्रेंड्स ओम साहिराम आज हम लोग एक ऐसी चीज का हलुआ बनाएंगे जो कि हमें खाने में भी अच्छा लगता है और हमारे दवा का भी काम करेगा देखिए यह है अदरक आज हम लोग अदरक का हलुआ बनाएंगे इसके लिए मैं क्या-क्या चाहिए अदरक बस इन ही तीन चीजों से अदरक का हलुआ बनाएगा चलिए फिर हम लोग इसको बनाते हैं अदरक को छील के अभी मैं मिक्सी ग्राइंडर में पीस लूँगी यह देखिए अदरक पीस लिए हमने ऐसे पेश्टे जैसा बंजना लिए थोड़ास पानी डाल लिए और पीस लिए अदरक को अब इसको चलिए हम लोग अलवा बनाते हैं गैस पे हमने यह फ्राइपैन चड़ा दिया है अब इसमें हम गी डालेंगे गी डालेंगे गरम हो चुका पैन गी पुरा मेल्ट कर लेंगे बहुत फायदे की चीज है द्रकाल हुआ जो में खासी आती है शर्दियां शुरू हो गई है अक्सर बच्चों को बड़ों को सबको खासी आनी शुरू हो जाती है इसको आप रोज एक चमच खिलाईए अद्रक का पेस्ट डाल दी हमें अब इसको बूनेंगे दीन दीन आज़े प्रांग से साथ मिनट तक ऐसे हम चलाएंगे तो यह हमारा पेस्ट सूखा हो जाएगा और अद्रक पक भी जाएगा चली बून के फिर आपने आपको आगे दिखाते हैं देखें पकरा है सूखा भी हो रहा है इसका कलर भी चेंज हो रहा है अब इसने हम लोग डालेंगे चीनी चीनी अपने तेस्ट के अपार्डिंग डालेंगे अगर किसी को आपके घर में शुगर है उसके लिए बना रही हूं तो आप शहद का प्रियोग करें अगर उसको शहद ही मना है तो ऐसे भी सिंपल आप खिलाईए तो खासी में बहुत ही फायदा हो रहा है अब इसको बिल्कुल सूखा कर लेंगे जैसे थोड़ा गीला हलुआ बनता है उस तरह से देखिए फलर चेज जोने लगा ये देखिए हलुआ बनके हो गया तयार दोस्तों आपको कैसा लगा ये जरूर बनाईएगा और खाईए खिलाईए उन्हें बच्चों को सबको और मेरे वीडियो को लाइक करिए कमेंट करिए सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी करिए धन्याच जहा तो सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब ग्रवाच्टल ये जाओ पिल्सक्राइब च्राइब ग्रवाच्ड ना जोन्के जाब को इस ऐसम्टेश करिए